हेलो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों जैसे कि आप लोग यहाँ पर स्क्रीनशॉट देख पा रहे होंगे कि मैंने इस एप्लीकेशन से लोन लिया था और ये लोन मेरा अप्रूव हो गया है और चौदह हज़ार दो सौ इक्यानवे रुपये के आसपास मुझे कुछ रिसीव हुए हैं और मैंने पंद्रह हज़ार के लोन के लिए अप्लाई किया था। जानेंगे इस वीडियो में कि कैसे आप सिर्फ आधार कार्ड की मदद से लोन ले पाओगे। बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हंड्रेड परसेंट ट्रस्टेड आपको एक वे बताऊँगा जिसकी मदद से आप इस लोन को ले पाओगे। तो बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो को स्टार्ट करने वाले हैं। बाकी आपको हमारे चैनल पर ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखने को मिलते रहती है, तो वीडियो को एक लाइक करने के साथ साथ चैनल को लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना। सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करा दिया है, तो उस लिंक पर जैसे क्लिक करोगे आप यहाँ पर प्ले स्टोर पर आ जाओगे। तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन, आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के लिंक में जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर आप आ जाओगे और एक एप्लीकेशन है ब्रांच ऐप। जी हाँ दोस्तों, इस एप्लीकेशन से कैसे आपको लोन लेना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे कि मैंने आपको शुरुआत में ही दिखा चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, नॉर्मली इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अब यहाँ पर देखिए सिंपल, आपको ज़्यादा कोई डॉक्यूमेंटेशन नहीं देनी है, मात्र आप आधार कार्ड की सहायता से लोन ले पाओगे। बस आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि जो भी डिटेल मैं बताऊं आपको वो अच्छे से समझ में आ पाए। यहाँ पर सिंपली मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करूंगा और ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का ये वाला पेज निकल के आ जाएगा। यहाँ पर हम लोग आपकी जो भी लैंग्वेज है वो सेलेक्ट कर देंगे, जैसे कि मैं इंग्लिश में यहाँ पर कंटिन्यू कर देता हूँ। और यहाँ पर इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि I am new to branch, यहाँ पर आपको क्लिक करना है सेकेंड वाले ऑप्शन में। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेनी है, आप जिस भी कंट्री से हैं वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर अपनी कंट्री सेलेक्ट कर लेता हूँ और registered with your phone number, तो यहाँ पर आपको अगर आप मोबाइल नंबर से रजिस्टर करना चाहते हैं तो मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, फेसबुक से करना चाहते हैं तो फेसबुक से कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ़ोन नंबर क्लिक कर देता हूँ और जो अपना फ़ोन नंबर है वो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। तो मैंने यहाँ पर अपना फ़ोन नंबर डाल दिया है और रजिस्टर न्यू अकाउंट में क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद एक ओ टी पी आएगी आपके नंबर पे और ओ टी पी से आपका नंबर वेरीफाई कर लिया जाएगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ और देख पा रहे होंगे कि आप ऑटोमेटिकली ओ टी पी से हमारा नंबर वेरीफाई हो गया। जैसे ही आप ये सारे काम कर लोगे तो आपके सामने एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस तरीके का निकल के आएगा, जहाँ पर आपको यहाँ पर एक अप्लाई now वाला बटन देखने को मिलेगा, होम देखने को मिलेगा। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर लोन्स वगैरह ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो आपको यहाँ पर जाना है, एक सेटिंग वाला आइकन जो है यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल वाला बटन देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको चले आना है तीसरे नंबर के ऑप्शन पे और यहाँ पर प्रमोशंस में आपको क्लिक कर देना है। और इसी के साथ साथ आपको एक प्रमोशनल कोड यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि आपके स्क्रीन पे देखने को मिल रहा होगा K N H A I one eight seven C five. यहाँ पर हमको लोन अप्लाई करने के लिए अप्लाई लोन वाले बटन में क्लिक करना है। Then आपके सामने इसका कुछ एक्सेस आपको देना पड़ेगा, तो अलाउ में क्लिक करके मैं यहाँ पर अलाउ अलाउ कर देता हूँ। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट पेज है वो कुछ इस तरीके का हमारे सामने निकल के आ जाएगा। यहाँ पर आपको आइडेंटिटी टाइप सेलेक्ट कर देनी है और यहाँ पर मैं अपना आधार कार्ड में क्लिक करके कंटिन्यू में क्लिक कर देता हूँ। आपको यहाँ पर नॉर्मल अपनी आधार कार्ड और इसी के साथ साथ एक सेल्फी अपलोड करनी है, तो मैं यहाँ पर नेक्स्ट में क्लिक कर देता हूँ और अपना जो आधार कार्ड है वो अपलोड कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने अपने आधार कार्ड और सेल्फी अपलोड कर दी है और इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि मेरे जो डिटेल वो यहाँ पर शो हो रही होगी। तो यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड का सिर्फ नंबर ऐड करना है जो कि एक कंपलसरी है जस्ट। और इसके बाद आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट वगैरह ऐड कर लेनी है और जो भी थोड़ी सी डिटेल है वो यहाँ पर हमको दे देनी है। तो मैं सबसे पहले अपना यहाँ पर पैन नंबर फिल कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने पैन कार्ड की डिटेल और इसी के साथ साथ डेट ऑफ बर्थ, फिर इसके बाद जेंडर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करने को कहेगा तो आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसी के साथ साथ आपका जो एड्रेस है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा और इसके बाद आपको अपनी सिटी यहाँ पर डाल देनी है। इसी के साथ साथ आपका पिन कोड भी ऑटो फिल यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको क्या करना होगा, अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरा जो स्टेट है मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ और यहाँ पर सेलेक्ट कर देता हूँ। अब इसी के साथ साथ आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ पर अपना एक ईमेल एड्रेस देना है। तो मैं अपना जो ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पर दे देता हूँ। ईमेल एड्रेस देने के बाद आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन में यहाँ पर ब्लू एक बॉक्स देखने को मिलेगा, यहाँ पर अपने को टिक कर देना है। जैसे आप टिक करके कंटिन्यू वाले बटन में क्लिक करोगे, आपके सामने जो नेक्स्ट पेज है वो कुछ इस तरीके को देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर अपने को वो वाला बैंक अकाउंट डालना है जिस बैंक अकाउंट में अपने को पैसा चाहिए। तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, मेरा जिस भी बैंक में अकाउंट है वो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और बैंक अकाउंट नंबर मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। इसके बाद हमें सबमिट वाले बटन में क्लिक कर देना है और जैसे आप सबमिट वाले बटन में क्लिक करोगे जो नेक्स्ट पेज है वो कुछ इस तरीके का आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि मैक्सिमम आप यहाँ पर दो लाख का लोन ले पाओगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पर हमारे सामने कुछ और भी लोन अमाउंट है जो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। अब ये देखिए धीरे धीरे आप अगर इनका टाइम पे रीपेमेंट कर देंगे तो ये सारे लोन आपके लिए अप्रूव हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर पंद्रह सौ, एक हज़ार, फॉर सपोज मैं आपको अगर पाँच सौ के बारे में बताऊँ कि अगर आप यहाँ पर पाँच सौ रुपये का लोन लेते हैं तो आपको क्या क्या देखने को मिलेंगी, ये सारी चीज़ें हम लोग समझ लेते हैं। जैसे कि अगर मैं फॉर सपोज पाँच सौ रुपये का लोन लेता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लोन की टर्म है वो हमारे सामने कुछ इस तरीके की देखने को मिल रही है। अगर हम पाँच सौ रुपये इकतीस दिनों के लिए लेते हैं तो आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वन मंथली पेमेंट एक बार में ही आपको पाँच सौ पंद्रह रुपये की पेमेंट करनी पड़ेगी और बासठ दिन में आप लेते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दो monthly payment total amount due जो है आपको पाँच सौ तीस रुपये देने पड़ेंगे। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप पहली बार लेना चाहते हैं तो जस्ट आपको ज़्यादा नहीं, मात्र पंद्रह रुपये जो है एक्स्ट्रा आपको अमाउंट देना पड़ेगा। तो आप जिस टाइप से भी चाहें उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर सपोज़ अगर हम लोग यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि जैसे कि हम लोग पंद्रह सौ का लोन लेते हैं तो कंटिन्यू आप देखिए यहाँ पर हमें जो है लगभग जो रीपेमेंट करनी पड़ेगी वो एक बार में देनी पड़ेगी और पंद्रह सौ पैंतालीस रुपये इसमें लगेंगे, मतलब पैंतालीस रुपये एक्स्ट्रा लगेंगे अगर हम एक महीने के लिए लेते हैं, लगभग इकतीस दिनों के लिए। और इसी के साथ साथ अगर हम बासठ दिनों के लिए लेते हैं तो लगभग हमें जो है पंद्रह सौ नब्बे रुपये देने पड़ेंगे।
फॉर सपोज यहाँ पर मैं पाँच सौ रुपये के लोन आपको अप्लाई करके दिखा देता हूँ। बाकी आप लोग क्या करोगे, आप एक बार एक छोटा अमाउंट का लोन ले लेना और इसके जस्ट आठ या दस दिन बाद आप, आप अगर आप रीपेमेंट कर देते हो तो अगला जो अमाउंट है आपका दस हज़ार से ऊपर का इंक्रीज़ हो जाएगा। फॉर सपोज मैं यहाँ पर एक महीने के लिए सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि हमारी जो फ़ीस है वो हमारे सामने शो हो गई है कि हमें इतने चार्जेस देने पड़ेंगे। और आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि प्रोसेसिंग फ़ीस प्लस जी एस टी संतावन रुपये के आसपास हमें जो लगेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारा अमाउंट है, डिस्ट्रीब्यूटमेंट अमाउंट जो रहेगा वो चार सौ तिरालीस रुपये। जैसे कि मैंने लगभग पंद्रह हज़ार का लोन लिया था तो जो चौदह हज़ार कुछ रुपये आए थे तो वो उसी हिसाब से आते हैं। तो आपके अकाउंट में आ चार सौ तिरालीस रुपये जो है वो आएंगे और पंद्रह रुपये का आपको एक महीने में इंटरेस्ट लगेगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर कंटिन्यू वाले बटन में क्लिक कर देना है और ये आपका अमाउंट आपके अकाउंट में आ जाएगा। तो कुछ इस तरीके का आप देख पा रहे होंगे। तो सिंपल सा ये प्रोसेस थी और इस तरीके से आप आराम से लोन ले पाओगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। आप ये सारी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करिए, हंड्रेड परसेंट आपको लोन मिलेगा। और बाकी आपको मेरे चैनल पे ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा देखने को मिलेगी, तो आप कर सकते हैं वीडियो को एक लाइक, चैनल को लाल वाले बटन को दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं। फिलहाल आज की भी वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी मैं आपके लिए ऐसी और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमेशा बनाते रहूँगा। Thanks for watching.